हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर हमने सीखा था कि प्रेजेंट टेंस के सेंटेंसेस को किस तरीके से पहचाना जाता है, कैसे आइडेंटिफिकेशन उसका होता है और क्या हेल्पिंग वर्ब का यूज़ किया जाता है, क्या मेन वर्ब का यूज़ किया जाता है, कैसे हिंदी से इंग्लिश के अंदर उसको ट्रांसलेट किया जाता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में हमने सीखा था। आज हम सीखेंगे पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस के सेंटेंसेस को किस तरीके से आइडेंटिफाई किया जाता है, उनके अंदर क्या हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब का यूज़ होता है और किस तरीके से हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पास्ट टेंस की। ऐसे सेंटेंसेस जिनके एंड में था या थी या थे शब्द का यूज़ होता है, यानी कि हिंदी के ऐसे सेंटेंसेस जिनमें आखिर में था या थी या थे शब्द आते हैं, वो पास्ट टेंस के सेंटेंसेस होते हैं। जैसे कि मैं गाना गा चुका था, सीता पत्र लिख चुकी थी, हम घर आ चुके थे, बच्चे बगीचे में क्रिकेट खेल रहे थे, पक्षी आकाश में उड़ रहे थे। तो ऐसे सेंटेंसेस जिनके एंड में, हिंदी के ऐसे सेंटेंस जिनके एंड में था या थी या थे शब्द का यूज़ होता है, वो पास्ट टेंस के सेंटेंसेस कहलाते हैं। अब हम बात करते हैं पास्ट सिंपल टेंस की। इसका आइडेंटिफिकेशन क्या होता है? कार्य भूतकाल में होना या कार्य एक बार हुआ, यानी कि कोई भी काम पास्ट में होता था या कोई भी काम पास्ट में एक बार हुआ, तो इस प्रकार के सेंटेंसेस पास्ट सिंपल टेंस के सेंटेंसेस होते हैं। जैसे कि हमने प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर देखा था, जैसे कि राम स्कूल जाता है, तो बेसिकली उसी सेंटेंस को उठा करके हम पास्ट सिंपल में डाल देंगे, लेकिन होगा क्या, सिर्फ है की जगह था या थी या थे शब्द का यूज हो जाएगा। तो बेसिकली इसका आइडेंटिफिकेशन ये हुआ कि कोई भी काम पास्ट में पहले होता था या पास्ट में एक बार हुआ, तो बेसिकली इस टाइप के सेंटेंसेस पास्ट सिंपल टेंस के सेंटेंस कहलाते हैं। अब हम बात करते हैं इसकी हेल्पिंग वर्ब की। इस टेंस में हेल्पिंग वर्ब होती है डिड और हम मेन वर्ब लगाते हैं इस टेंस की वर्ब की first form. Basically helping verb did का यूज हम करते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस के साथ में, और जो हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस होता है उसके अंदर हम यूज करते हैं डायरेक्टली वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसे कि हमने प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर देखा था हेल्पिंग वर्ब डू या डज होती है और मेन वर्ब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो हम उसमें क्या करते थे, डू या डज को वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में मिक्स करते थे। तो यहाँ पर भी हम डिड को अफर्मेटिव सेंटेंस के अंदर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में मिक्स कर देंगे और डिड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मिलकर के बन जाता है वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो अफर्मेटिव सेंटेंसेस के अंदर हमको डायरेक्टली वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ करना है, हेल्पिंग वर्ब जो है उसका यूज़ नहीं करना है। और नेगेटिव सेंटेंस में हम डिड का यूज़ करेंगे, उसके बाद में नोट लगा करके फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं। जैसे कि नीचे एक नोट लिखा हुआ है, इफ सेंटेंस इज अफर्मेटिव, अगर सेंटेंस अफर्मेटिव है वी यूज वी सेकंड, यानी कि वर्ब की सेकंड फॉर्म का हम यूज करते हैं। But if sentence is negative, लेकिन अगर सेंटेंस नेगेटिव है then we use did not plus verb की फर्स्ट फॉर्म, यानी कि फिर हम डिड नॉट के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं।
इस टेंस का फॉर्मूला होगा subject plus main verb, verb की सेकंड फॉर्म लगाते हैं इसमें हम, प्लस ऑब्जेक्ट। ये अफर्मेटिव सेंटेंस की बात हुई, लेकिन नेगेटिव सेंटेंस के अंदर हम नॉट का यूज़ करते हैं और नॉट के लिए हमको हेल्पिंग वर्ब बाहर निकालनी पड़ेगी। तो फॉर्मूला हो जाएगा हमारा subject plus helping verb plus not plus verb की first form plus object. For example, Sita ने पत्र लिखा या फिर सीता पत्र लिखती थी। अब बेसिकली आप इन दोनों से एग्जाम्पल्स को समझिए, ये एक ही बात है, यानी कि इन दोनों का टेंस एक ही है, पास्ट सिंपल। सीता ने पत्र लिखा यानी कि काम एक बार हुआ, जैसा कि आपको मैंने अभी आइडेंटिफिकेशन में बताया, और सीता पत्र लिखती थी यानी कि ये काम पहले रोज होता था। तो ये भी कौन से टेंस का आइडेंटिफिकेशन है, पास्ट सिंपल का। तो बेसिकली ये दोनों सेंटेंस हुए पास्ट सिंपल के। अब हमको बनाना है अफर्मेटिव सेंटेंस। तो फॉर्मूला क्या है हमारा, subject plus main verb plus object. Sita ने पत्र लिखा या सीता पत्र लिखती थी, क्रिया काय की हो रही है इसके अंदर, लिखने की। लिखने को क्या कहा जाता है, राइट। और लिखने का काम कौन कर रहा है, सीता। तो हमारा बेसिकली यहाँ पर सब्जेक्ट क्या हुआ, सीता। तो सबसे पहले हमने लगाया सब्जेक्ट, फिर लगाना है हमको मेन वर्ब। मेन वर्ब की हमको फॉर्म लगानी है सेकंड फॉर्म। तो यहाँ पर हम राइट की सेकंड फॉर्म लिखेंगे रोट। तो सीता रोट यानी सीता ने लिखा। सीता ने क्या लिखा, सीता ने पत्र लिखा यानी कि लेटर। तो हमारा सेंटेंस बन गया सीता रोट लेटर। अब नेगेटिव सेंटेंस हमको बनाना है, तो नेगेटिव बनाने के लिए आप सबको पता है, पहले भी हम सीख चुके हैं कि नॉट का यूज़ करा जाता है। नॉट का यूज़ कहाँ पर किया जाता है, सेंटेंस के अंदर हेल्पिंग वर्ब के बाद में। तो हमको पता है इस सेंटेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या है, डिड. तो हमारा नेगेटिव सेंटेंस जो था उसका फॉर्मूला जो है वो ये बनेगा, subject plus helping verb plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो हमारा सब्जेक्ट तो हुआ सीता, हेल्पिंग वर्ब हुई हमारी डिड, और उसके बाद में हम यूज़ करेंगे नॉट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और उसके बाद में हम लगाएंगे हमारा ऑब्जेक्ट लेटर। तो सेंटेंस हमारा बनेगा Sita did not write letter, यानी सीता ने पत्र नहीं लिखा या सीता पत्र नहीं लिखती थी। ऐसे इंटरोगेटिव बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब को उठाकर सब्जेक्ट से जस्ट पहले प्लेस करते हैं। तो हमारा सेंटेंस बनेगा डिड सीता राइट लेटर, यानी कि क्या सीता ने पत्र लिखा या क्या सीता पत्र लिखती थी। ऐसे ही इंटेरोगेटिव को हम इंटेरोगेटिव नेगेटिव में चेंज करेंगे तो हम क्या लगाएंगे, नॉट का यूज करेंगे, तो सेंटेंस हो जाएगा हमारा did Sita not write letter. Next tense है हमारा पास्ट कंटिन्यूस टेंस। इस टेंस की पहचान क्या है, इसका आइडेंटिफिकेशन क्या है, भूतकाल में कार्य जारी रहना, यानी कि पास्ट में कोई भी एक्शन जो है, वर्ब जो है वो कंटिन्यू होना। इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है वाज या फिर वर। वॉज का यूज करते हैं हम I, he, she, it, name या फिर कोई भी सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में। और हेल्पिंग वर्ब वर का यूज़ करते हैं हम वी, यू, दे या फिर कोई भी अदर प्लूरल सब्जेक्ट हो तो उसके साथ में। इस टेंस की मेन वर्ब होती है वर्ब की first form plus I N G, और फॉर्मूला है subject plus helping verb plus main verb plus object.
अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। पक्षी आकाश में उड़ रहे थे, तो बेसिकली सेंटेंस कैसे पहचानेंगे, आइडेंटिफिकेशन कर, कैसे करेंगे कि कौन सा टेंस है। थे आ रहा है तो मतलब पास्ट टेंस, उड़ रहे थे यानी कि पास्ट में यानी भूतकाल में उड़ने का काम जारी था, यानी कि एक्शन जो थी वो कंटिन्यूस थी। तो बेसिकली ये हुआ हमारा पास्ट कंटिन्यूस टेंस। इस सेंटेंस में हम देखते हैं क्रिया काय की हो रही है, उड़ने की। उड़ने का काम कौन कर रहा है, पक्षी। तो हमारा सब्जेक्ट जो हुआ वो क्या हुआ, बर्ड्स। फिर हम लगाएंगे सब्जेक्ट सबसे पहले तो बर्ड्स आएगा, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब हमारी आ जाएगी वर, क्योंकि हमको प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में वर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करना है। देन हम यूज़ करेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, तो हमारी वर्ब होगी फ्लाई, क्योंकि उड़ने को फ्लाई कहा जाता है, और साथ में हम लगाएंगे आईएनजी। तो बेसिकली हमारा सेंटेंस बनेगा बर्ड्स वर फ्लाइंग, यानी कि पक्षी उड़ रहे थे। कहाँ उड़ रहे थे, आकाश में, तो इन द स्काई. नेगेटिव हमको बनाना है तो नॉट का यूज़ करते हैं। नॉट कहाँ लगाते हैं, हेल्पिंग वर्ब के बाद में। तो सेंटेंस हो जाएगा birds were not flying in the sky. ऐसे ही हमको बनाना है इंटेरोगेटिव सेंटेंस। इंटेरोगेटिव बनाने के लिए हम क्या करते हैं, हेल्पिंग वर्ब को उठाकर सब्जेक्ट से पहले लगाते हैं। तो हमारा जो हेल्पिंग वर्ब है वर, वो आ जाएगा सब्जेक्ट से पहले, तो सेंटेंस बन जाएगा were birds flying in the sky, यानी कि क्या पक्षी आकाश में उड़ रहे थे। ऐसे ही इंटेरोगेटिव को नेगेटिव बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे नॉट का। सेंटेंस हमारा बनेगा were birds not flying in the sky, क्या पक्षी आकाश में नहीं उड़ रहे थे। अब हम बात करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस की, यानी कि पास्ट परफेक्ट टेंस का आइडेंटिफिकेशन क्या होता है, भूतकाल में कार्य पूरा होना, यानी कि कोई भी काम पास्ट में पूरा हो चुका होना। इसके लिए हेल्पिंग वर्ब हम लगाते हैं हैड, मेन वर्ब लगाते हैं हम वर्ब की थर्ड फॉर्म, और फॉर्मूला होता है हमारा subject plus helping verb plus main verb plus object. For example, मैं खाना खा चुका था, था शब्द का यूज हो रहा है आखिर में, इसका मतलब हुआ पास्ट टेंस। खाना खा चुका था यानी खाना खाने की क्रिया पूरी हो चुकी थी, तो ये हुआ हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस। अब हमको बनाना है इससे अफर्मेटिव। सबसे पहले हम देखते हैं क्रिया काहे की हो रही है, खाने की। खाने को कहा जाता है ईट। खाने का काम कौन कर रहा था, मैं। तो यहाँ पर हमारा जो सब्जेक्ट हुआ वो क्या हुआ, आई। हेल्पिंग वर्ब हम क्या लगाते हैं इस टेंस के अंदर, हैड, और वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ईट की थर्ड फॉर्म हो जाएगी ईटन। और क्या खा चुका था, खाना यानी कि फूड। तो सेंटेंस हो जाएगा I had eaten food. Negative बनाने के लिए नॉट लगाएंगे, नॉट लगाएंगे तो सेंटेंस हमारा बनेगा I had not eaten food, यानी कि मैं खाना नहीं खा चुका था। ऐसे इंटेरोगेटिव बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब को उठाकर आगे लगा देंगे सब्जेक्ट से पहले, तो सेंटेंस हो जाएगा हैड आई ईटन फूड। और इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए हम नॉट का और यूज कर देंगे, तो सेंटेंस हमारा हो जाएगा had I not eaten food.
नेक्स्ट है हमारा past perfect continuous tense. Identification क्या है इसका? कार्य भूतकाल में शुरू होकर भूतकाल में जारी रहना, यानी कि काम जो है वो पास्ट में शुरू होता है, एक्शन जो है वो पास्ट में शुरू होती है और पास्ट में ही कंटिन्यू होती है। ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के जैसा ही है, बस एक डिफरेंस है कि ऐसे सेंटेंसेस के अंदर था या थी या थे शब्द का यूज़ होता है और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के अंदर हैं या हूँ शब्द का यूज़ होता है। हेल्पिंग वर्ब इस टेंस की होती है हैड बीन, मेन वर्ब हम लगाते हैं वर्ब की first form plus ING. Formula होता है हमारा subject plus helping verb plus main verb plus object plus since oblique for plus time. Since और फॉर का यूज़ टाइम से पहले किस तरीके से किया जाता है, यानी कि हमको टाइम से पहले कब सिंस लगाना है और कब फॉर लगाना है, इसके बारे में मैं आपको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के अंदर समझा चुका हूँ। उसी तरीके से यहाँ पर भी हमको सिंस और फॉर का यूज़ करना होता है। अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। रवि सुबह से टीवी देख रहा था। इस सेंटेंस के अंदर हमारा सब्जेक्ट है रवि और क्रिया हो रही है देखने की। देखने की क्रिया कौन कर रहा है? रवि। तो हमारा सब्जेक्ट क्या हुआ इसमें? रवि। अब सेंटेंस को हम अफर्मेटिव में चेंज करेंगे तो सबसे पहले लगाएँगे सब्जेक्ट। सबसे पहले हम लिखेंगे रवि, फिर हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे इस टेंस की हैड बीन, फिर उसके बाद में हम लगाएँगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। देखने को कहते हैं टीवी देखने के लिए हम यूज़ करते हैं वर्ब जो है वॉच, और उसके बाद में हम लगाएँगे आईएनजी। तो रवि हैड बीन वॉचिंग, क्या देख रहा था? टीवी। तो Ravi had been watching TV, और कब से देख रहा था? सुबह से। यानी कि ये सुबह से मतलब कि ये क्या हुआ, एक पॉइंट ऑफ टाइम, और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? सिंस का। तो बेसिकली हमारा सेंटेंस जो है वो ये बनेगा Ravi had been watching TV since morning. ऐसे ही सेंटेंस को नेगेटिव में चेंज करने के लिए नॉट का यूज़ करेंगे तो सेंटेंस बनेगा Ravi had not been watching TV since morning. Interrogative बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब को उठाकर सब्जेक्ट से पहले लगा देंगे, तो had Ravi been watching TV since morning, ये हमारा सेंटेंस होगा। और इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए सेंटेंस हमारा ये बनेगा had Ravi not been watching TV since morning. तो इस तरीके से ये हमारा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस होता है। अब हम बात करते हैं फ्यूचर टेंस की। फ्यूचर टेंस किस तरीके से पहचाना जाता है? कोई भी काम आने वाले टाइम में होगा, यानी कि फ्यूचर में, भविष्य काल में। तो इस टाइप के जो सेंटेंस है जिनसे हमको ये पता लगता है कि कोई भी काम आने वाले टाइम में यानी कि भविष्य काल में होगा, तो वो हमारा सेंटेंस होगा फ्यूचर टेंस का। इस तरीके के सेंटेंसेस के अंदर बेसिकली हिंदी के सेंटेंसेस के अंदर एंड में गा या गी या गे शब्द का यूज़ होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं फ्यूचर सिंपल टेंस की। फ्यूचर सिंपल टेंस का आइडेंटिफिकेशन होता है कार्य भविष्य में होना, यानी कि कोई भी एक्शन, कोई भी वर्ब आने वाले टाइम में यानी फ्यूचर टाइम में होगी। इसके लिए हेल्पिंग वर्ब हम यूज़ करते हैं विल या फिर शेल। शेल का यूज़ करते हैं हम आई और वी के साथ में, और विल का यूज़ करते हैं हम he, she, it, name, you, they या फिर कोई भी और सिंगुलर या प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में। इस टेंस की हमारी मेन वर्ब होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और फॉर्मूला होता है subject plus helping verb plus main verb plus object.
अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। राम क्रिकेट खेलेगा, तो बेसिकली ये काम फ्यूचर टाइम में यानी कि आने वाले टाइम में होगा, तो ये सेंटेंस हुआ हमारा फ्यूचर सिंपल टेंस का। इसमें क्रिया हो रही है खेलने की, और खेलने की क्रिया कौन कौन करेगा? राम। तो बेसिकली हमारा सब्जेक्ट हुआ राम। उसके बाद में हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे विल, फिर हम लगाते हैं मैन वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि प्ले। तो हमारा सेंटेंस होगा राम विल प्ले, यानी राम खेलेगा। क्या खेलेगा? क्रिकेट। तो सेंटेंस बनेगा पूरा Ram will play cricket. Negative बनाने के लिए नॉट का यूज़ करते हैं, और जैसा कि आप सब जानते हैं नॉट कहाँ लगाते हैं? हेल्पिंग वर्ब के बाद में। तो सेंटेंस बनेगा Ram will not play cricket. Interrogative बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब को उठाकर सब्जेक्ट से पहले लगाते हैं, तो हमारा सेंटेंस बनेगा विल राम प्ले क्रिकेट और फिर क्वेश्चन मार्क, तो यानी कि क्या राम क्रिकेट खेलेगा। और ऐसे ही इंटेरोगेटिव को इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए हम उसमें नॉट का और यूज़ करते हैं, तो सेंटेंस बनेगा will Ram not play cricket, यानी कि क्या राम क्रिकेट नहीं खेलेगा। तो इस तरीके से ये हुआ हमारा फ्यूचर सिंपल टेंस। अब हम बात करते हैं फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस की। इसका आइडेंटिफिकेशन होता है कार्य भविष्य में जारी रहना, यानी कि कोई भी काम फ्यूचर में शुरू होगा और जारी रहेगा, मतलब कि कोई भी काम भविष्य में चलता रहेगा। तो बेसिकली इस टाइप के सेंटेंसेस के लिए हम फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस की हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं, विल या फिर शेल और बी साथ में लगाते हैं। मेन वर्ब हम लगाते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। तो हमारा फॉर्मूला होगा subject plus helping verb plus main verb plus object. अब जैसे कि हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं, वह पत्र लिख रहा होगा। तो बेसिकली जैसा कि आइडेंटिफिकेशन है, कोई भी काम फ्यूचर में यानी कि भविष्य में जारी रहेगा यानी चलता रहेगा। वह पत्र लिख रहा होगा, इससे हमको पता चल रहा है कि ये काम कब होगा, आने वाले टाइम में, और कंटिन्यू रहेगा यानी जारी रहेगा। वह पत्र लिख रहा होगा, इस सेंटेंस के अंदर क्रिया हो रही है लिखने की, और लिखने का काम कौन कर रहा होगा, वह, यानी कि हमारा सब्जेक्ट हुआ ही। तो सबसे पहले हम लगाएंगे सब्जेक्ट ही, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे विल बी, उसके बाद मेन वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। तो हम यूज़ करेंगे राइट, और राइट के साथ में हम लगाएंगे आईएनजी। तो सेंटेंस बनेगा ही विल बी राइटिंग, यानी कि वह लिख रहा होगा। वह क्या लिख रहा होगा, पत्र यानी कि लेटर। तो अब पूरा सेंटेंस बनेगा हमारा he will be writing letter, it means वह पत्र लिख रहा होगा। इसी को नेगेटिव में कन्वर्ट करने के लिए हम लगाएंगे नॉट, और नॉट का यूज़ करते हैं हेल्पिंग वर्ब के बाद में, तो सेंटेंस बनेगा he will not be writing letter. इसी को इंटेरोगेटिव बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं हेल्पिंग वर्ब को उठाकर कहाँ लगाते हैं, सब्जेक्ट से पहले। तो हमारा सेंटेंस होगा will he be writing letter. और इसी को इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए हम नॉट का और यूज़ करते हैं, तो सेंटेंस हो जाएगा will he not be writing letter.
नेक्स्ट टेंस है हमारा फ्यूचर परफेक्ट टेंस। इसका आइडेंटिफिकेशन या पहचान है भविष्य में कार्य का पूरा होना, यानी कि कोई भी काम भविष्य में पूरा हो चुका होगा। तो बेसिकली इस टेंस के अंदर हेल्पिंग वर्ब हम यूज़ करेंगे विल या shall plus have. Main verb हम लगाते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म। फॉर्मूला होता है इस टेंस का subject plus helping verb plus main verb plus object. अब इसे हम एग्जाम्पल से और अच्छे तरीके से समझते हैं। जैसे कि मैं कल इस समय तक जयपुर पहुंच चुका हूँ, तो बेसिकली ये काम फ्यूचर में होगा और फ्यूचर में पूरा हो चुका होगा, यानी कि खत्म हो चुका होगा। तो ये हुआ फ्यूचर परफेक्ट टेंस। इस सेंटेंस के अंदर क्रिया हो रही है पहुंचने की, पहुंचने का काम कौन कर रहा है? मैं, यानी कि आई। तो बेसिकली सब्जेक्ट हुआ हमारा आई। उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे। आई के साथ हम शेल का यूज़ करते हैं, इसलिए हमारी हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी शेल हैव. तो I shall have plus main verb की हम थर्ड फॉर्म लगाएंगे, तो रीच की थर्ड फॉर्म हम लगाएंगे reached. I shall have reached. और फिर उसके बाद में कहाँ पहुँच चुका हूँ? जयपुर। तो I shall have reached Jaipur by this time tomorrow, यानी कि कल इस समय तक मैं जयपुर पहुंच चुका हूँ। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे बाय दिस टाइम, यानी इस समय तक। और कब पहुंचने की बात हो रही है? कल, तो उसके लिए यूज़ करेंगे टुमारो। तो सेंटेंस हमारा हो जाएगा I shall have reached Jaipur by this time tomorrow. इसी सेंटेंस को हम नेगेटिव में कन्वर्ट करने के लिए लगाएंगे नॉट, और नॉट लगाएंगे हम हेल्पिंग वर्ब के बाद में। तो हमारा सेंटेंस बनेगा I shall not have reached Jaipur by this time tomorrow. Interrogative sentence बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब को उठाकर हम कहाँ लगाते हैं? सब्जेक्ट से पहले। तो हमारा सेंटेंस बनेगा shall I have reached Jaipur by this time tomorrow. और इंटेरोगेटिव को नेगेटिव बनाने के लिए, यानी कि इंटेरोगेटिव से इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए हम नॉट का और यूज़ कर देंगे, तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा shall I have not reached Jaipur by this time tomorrow. Next tense है हमारा फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। इस टेंस की पहचान क्या है कि भविष्य में कार्य शुरू होकर भविष्य में ही जारी रहना, यानी कि कोई भी काम भविष्य में शुरू होगा और भविष्य में ही कंटिन्यू यानी कि चलता रहेगा, जारी रहेगा। इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है विल या फिर शेल प्लस हैव बीन, और मेन वर्ब होती है वर्ब की first form plus I N G. Formula होगा इस टेंस का subject plus helping verb plus main verb plus object plus since oblique for plus time. अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं हम और एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। वह तीन बजे से इंतजार कर रहा होगा। तो बेसिकली इस सेंटेंस के अंदर क्रिया हो रही है इंतजार करने की, और इंतजार कौन कर रहा होगा? वह। तो हमारा सब्जेक्ट हुआ ही। ही के बाद में हमको लगाना है हेल्पिंग वर्ब, तो ही के साथ में हम लगाएंगे विल हैव बीन. फिर हम लगाएंगे मेन वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, यानी कि हमारी वर्ब है वेट और उसके साथ में हम लगाएंगे आईएनजी। तो हमारा सेंटेंस होगा he will have been waiting, यानी कि वह इंतजार कर रहा होगा। कब से? तीन बजे से। अब हम तीन बजे से क्या है, ये हमारा पॉइंट ऑफ टाइम है, और पॉइंट ऑफ टाइम से पहले हम क्या लगाते हैं? सिंस लगाते हैं। तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा he will have been waiting since three o'clock. इसी सेंटेंस को नेगेटिव में कन्वर्ट करने के लिए हम नॉट का यूज करेंगे, तो सेंटेंस बनेगा he will not have been waiting since three o'clock. इसी को इंटेरोगेटिव में कन्वर्ट करने के लिए हेल्पिंग वर्ब को हटा करके सब्जेक्ट से पहले लगाएँगे तो सेंटेंस हो जाएगा will he have been waiting since three o'clock. और इसी का इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए हम नॉट का और यूज कर देंगे तो सेंटेंस हमारा हो जाएगा will he not have been waiting since three o'clock. So students, I think आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। I think this is enough for today. Thank you and have a nice day.